रूस अते यूक्रेन विचाले कई महिन्यातों चल्या आरहातना आखरकार 24 फरवरी दिन वीरवार नू जंग विच बदल गया। यूक्रेन उपर रूस वलो किते गे हमले नू आज चोथा दिन है। गोली बारी अजे वी लगतार जारी है, अते रूस ने यूक्रेन दे दोहोर वड़े शेहरां उपर कबजा करंदा दावा कीता है। जलतें रूसी फाज ने एदावा कीता है कि उसने उक्रेन दे वड़े शहर ख्वीक ते कब्जा करले है उथे ही उक्रेन दे रास्ट्रपती वलोदोमीर जिलैंस्की ने वड़ा ब्यान देता है कि रूस नो उक्रेन उपर हम्ला करन करके संज्जुक्त राष्टर सुरख्या परिशद विचों बाहर कर देना चाइद है। ताजर जानकारी मताबक जित्थे दो लग तो वद यूक्रेन निवासी इस युद करन देश छड़ चुके हन उथे ही यूक्रेन दे साबका टैनिस खिडारी सरजी स्टाखुवस की समेत कई हजारा नागरीक फॉज विच शामल हो गए हन। आते दूसरा तरीका आर्थिक बेन लगा के। उदर पारत दे परदान मंत्री नरिंदर मोदी दी यूक्रेन दे राष्टर पती वलोदोमिर जुलोंस्की नाल गाल बात होई। आते इस दोरान जुलोंस्की ने पारत तो संजुक्त राष्टर सुरुख्या परिशद विच आपने पक्खी समर्थन दी मंग कीती। तादा जानकरी मताबक यूक्रेन दे ज्यादातर इलाक्यां विच रूस दी फौज दाखल हो गई है आते तबाही मचा रही है। रूस दी फौज ने यूक्रेन दे दूजे सब तो वड़े शहर क्वीक विच एक गैस दी पाइपलाइन उडा देती जिस नाल चारे पास से जहरीली हवा फैल गई आते क्वीक विच लोका लेई सा लेना बेहद मुश्किल हो गया। उदर एक रिपोर्ट मुताबिक शनिवार नू यूक्रेन दे फौजी करमचारियां वलों कई थामातों साइन बोर्ड हटा लेग है। दो किष्ट्यानू वी यूक्रेन ने तबाह कर दिता है। यूक्रेन मुताबक हुन ताक इस युद करन दोसोत वद नागरिकां दी जान चली गई है। जिस विच छोटे बच्चे वी शामल हान। न्यूज जन्सी राइड्स मुताबक रूसी राष्ट्रपती वलादी मिरपोते ने यूक्रेन दी फौज नू सत्ता अपने हाथ विच लेन दी गालाखिया। उदर यूक्रेन दे रूसी हमले खिलाफ अमरीका आते उस दे सहजोगी देशा ने पबंदी शुदा रूसी बैंका नू गलोबल वित्ती पुगतान प्रनाली स्विफ्ट तों वाख करन आते रूसी केंदरी बैंक उपर पबंदियां लगोन दा फैसला कीता है। इस दे नाल ही पबंदी शुदा रूसी कंपणियां आते कुलीन वर्ग दियां जाये दादां दा पता लगोन आते उना उपर कारवाई करन दे लेई एक सुन्जुक्त टास्क फोर्स दा गठन कीता गया। जिस नाल रूस नू पारी आर्थिक नुकसान होन दी अशंका है। सिखरते पहुंच जावेगी।